Hello students, career point education के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर आपका स्वागत है। आज की क्लास में हम 6 जनवरी का करंट अफेयर्स देखेंगे, जानेंगे कौन कौन सी ऐसी अपडेट है जो कि हमारे आगामी परीक्षा के पर्पज़ से इंपॉर्टेंट हो सकती है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आज की करंट अपडेट। अर्जेंटीना के फिल्म निर्माता पाब्लो सेसर होंगे इक्यावनवें I F F I की इंटरनेशनल जूरी के चेयरमैन। तो भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव जो कि इक्यावनवां संस्करण है, यह गोवा में होने जा रहा है, उसके चेयरमैन के रूप में पाब्लो सेसर को नियुक्त किया गया है। तो भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के इक्यानवे संस्करण के लिए दुनिया के प्रतिष्ठित फिल्म निर्माताओं की भागीदारी वाली अंतर्राष्ट्रीय जूरी की घोषणा कर दी गई है। सूचना और प्रसारण मंत्रालय के द्वारा जूरी में चेयरमैन के रूप में अर्जेंटीना के पाब्लो सेसर, श्रीलंका के प्रसन्ना विथानेज, श्रीलंका के ही अबू आस्ट्रिया बकर साकी और भारत के प्रियदर्शन, बांग्लादेश की रुबैयत हुसैन को शामिल किया गया है। तो पाब्लो सेसर जो कि अर्जेंटीना के फिल्म निर्माता हैं, उनको अंतर्राष्ट्रीय भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के इक्यानवें संस्करण की जूरी के चेयरमैन बनाया गया है। क्लियर, चलिए आगे बढ़ते हैं। अमेरिकी कांग्रेस ने पास किया मलाला यूसुफजई स्कॉलरशिप एक्ट। तो अमेरिकी कांग्रेस ने योग्यता और ज़रूरत पर आधारित कार्यक्रम के तहत उच्च शिक्षा में पाकिस्तानी महिलाओं के लिए छात्रवृत्ति की संख्या बढ़ाने के लिए मलाला यूसुफजई स्कॉलरशिप एक्ट पारित किया है। इस विधेयक को संयुक्त राज्य अमेरिका के सीनेट ने एक जनवरी को ध्वनिमत से पारित किया था। यह विधेयक अब अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के पास हस्ताक्षर के लिए व्हाइट हाउस जाएगा, जिसके बाद यह कानून की शक्ल ले लेगा। तो हाल ही में अमेरिकी कांग्रेस ने मलाला यूसुफजई स्कॉलरशिप एक्ट पारित किया है। अब बात करते हैं मलाला यूसुफजई के बारे में कि ये कौन है। तो मलाला को अक्टूबर 2012 में पाकिस्तानी तालिबान ने स्कूल से घर जाते समय सिर पर गोली मार दी थी। 2008 के अंत में उन्होंने पाकिस्तानी तालिबान के विरोध के बावजूद महिलाओं एवं लड़कियों की शिक्षा तक पहुंच बनाने के लिए काम करना शुरू कर दिया था। 10 अक्टूबर 2014 को मलाला ने बच्चों और युवाओं के दमन के खिलाफ संघर्ष और सभी बच्चों को शिक्षा के अधिकार के लिए संघर्ष के लिए भारतीय बच्चों के अधिकार कार्यकर्ता कैलाश सत्यार्थी के साथ में नोबेल पुरस्कार साझा किया था। तो इनको 2014 में नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है मलाला यूसुफजई को। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया 2021 के नेशनल मेट्रोलॉजी कॉन्क्लेव का उद्घाटन। तो हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से नेशनल मेट्रोलॉजी कॉन्क्लेव के उद्घाटन सत्र को संबोधित किया है। राष्ट्रीय मेट्रोलॉजी कॉन्क्लेव 2021 का आयोजन वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान भारतीय सॉरी राष्ट्रीय भौतिक प्रयोगशाला C S I R N P L New Delhi द्वारा इसके स्थापना के पचहत्तरवें वर्ष में किया गया। तो इसका उद्घाटन नेशनल मेट्रोलॉजी कॉन्क्लेव का उद्घाटन नरेंद्र मोदी ने किया। इस कॉन्क्लेव के दौरान पीएम मोदी ने national atomic time scale नेशनल एटॉमिक टाइम स्केल और भारतीय निर्देशक द्रव्य को राष्ट्र को समर्पित किया। साथ ही साथ राष्ट्रीय पर्यावरण मानक प्रयोगशाला की आधारशिला भी रखी है। ठीक, चलते हैं अगले देखते हैं। बजाज ऑटो बनी दुनिया की most valuable two wheeler company. Two wheeler company. भारतीय बहुराष्ट्रीय दोपहिया और तिपहिया वाहन निर्माता कंपनी बजाज ऑटो 1 जनवरी 2021 को बाजार पूंजीकरण एक लाख करोड़ रुपए पार करने के साथ ही दुनिया की most valuable two wheeler company बन गई है। क्लियर। तो बजाज हाल ही में Bajaj auto most valuable two wheeler company बनी है। बजाज ऑटो का मुख्यालय पुणे महाराष्ट्र में है और इसके प्रबंध निदेशक राजीव बजाज हैं। क्लियर, ये इंपॉर्टेंट हो सकता है परीक्षा पर्पज से। चलिए देखते हैं नेक्स्ट न्यूज़। आईडीबीआई बैंक ने बचत खाता खोलने के लिए वीडियो केवाईसी की सुविधा का किया शुभारंभ। तो हाल ही में आईडीबीआई बैंक ने बचत खाता के लिए वीडियो केवाईसी खाता खोलने की सुविधा शुरू करने की घोषणा की है। इस सुविधा के माध्यम से कोई भी ग्राहक अपने घर या कार्यालय में बैठे वीडियो केवाईसी के जरिए बचत खाता खोल सकता है, क्योंकि इसके लिए अब उन्हें शाखा में जाकर कोई भी फॉर्म भरने की आवश्यकता नहीं होगी। तो वीडियो केवाईसी प्रारंभ करने वाला पहला बैंक कौन सा है? आईडीबीआई बैंक है, ठीक ना। अब बात करते हैं वीडियो केवाईसी वाईसी होता क्या है। तो इसके माध्यम से आप घर पर रहकर आसानी से बचत खाता खोलने का एक त्वरित और आसान तरीका है। साथ ही यह सुनिश्चित करता है कि बचत खाता खोलने की ऑनलाइन प्रक्रिया पूरी तरह सुरक्षित, सरल एवं तेज़ी से समाप्त हो जाए और के ई और केवाईसी के लिए शाखा जाने की आवश्यकता ना पड़े। तो इसमें क्या होता है कि आपको घर पर रहते हुए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आप बोले तो वीडियो ऑनलाइन प्रक्रिया के माध्यम से आप अपना केवाईसी करा सकते हैं। तो यह वीडियो केवाईसी। आईडीबीआई के बैंक के सीईओ कौन है? राकेश शर्मा है। ध्यान रखिएगा, राकेश शर्मा आईडीबीआई बैंक के सीईओ हैं और इसका मुंबई महाराष्ट्र में इसका मुख्यालय है। यही परीक्षा पर्पज से इंपॉर्टेंट हो सकता है। राकेश शर्मा उसके सीईओ और मुंबई महाराष्ट्र में आईडीबीआई बैंक का मुख्यालय है। तो वीडियो केवाईसी प्रारंभ करने वाला बैंक आईडीबीआई बना है। चलिए बढ़ते अगली न्यूज़ की ओर। संजय कपूर चुने गए ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के नए अध्यक्ष। तो संजय कपूर को अखिल भारतीय शतरंज संघ का नया अध्यक्ष चुन लिया गया है, जबकि भरत सिंह चौहान अपना सचिव पद बरकरार रखने में कामयाब रहे हैं। उत्तर प्रदेश शतरंज संघ का प्रतिनिधित्व करने वाले कपूर ने करीबी वोटिंग में पी आर वेंकटरमन को हराया है। तो अखिल भारतीय शतरंज संघ का मुख्यालय जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम चेन्नई में है और इसकी स्थापना की गई है उन्नीस सौ इक्यावन में। तो हाल ही में हाल ही में Sanjay Kapoor all India chess federation के नए अध्यक्ष बने हैं। Sanjay Kapoor all India chess federation के नए अध्यक्ष बने हैं। क्लियर। चलिए बढ़ते अगले न्यूज़ की ओर। पंकज मिथल ने ली जम्मू कश्मीर और लद्दाख कोर्ट के चीफ जस्टिस की शपथ। तो पं, जस्टिस पंकज मिथल को 4 जनवरी 2021 को केंद्र शासित प्रदेशों जम्मू कश्मीर और लद्दाख के कॉमन हाई कोर्ट का नया मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है, पंकज मिथल।
हाल ही में मुख्य न्यायाधीश गीता मित्तल की सेवानिवृत्ति के बाद मुख्य न्यायाधीश मिथल की नियुक्ति की गई है, जिनको जम्मू कश्मीर राज्य के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने शपथ दिलाई है। तो क्वेश्चन बनता है कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख कोर्ट के चीफ जस्टिस कौन है? वर्तमान में तो पंकज मिथल है, इन्होंने गीता मित्तल का की जगह ली है। और कश्मीर राज्य के, जम्मू कश्मीर राज्य के मैं उपराज्यपाल कौन है? मनोज सिन्हा, जिन्होंने इन्हें शपथ दिलाई। क्लियर? तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है यहाँ से भी कि <clears throat> वहाँ के उपराज्यपाल कौन है, तो मनोज सिन्हा हैं। चलिए बढ़ते हैं अगली न्यूज़ की ओर। जीजेसी ने आशीष पेठे को बनाया अपना नया अध्यक्ष। जेम एंड ज्वेलरी उद्योग की राष्ट्रीय शीर्ष संस्था All India Gem and Jewellery Domestic Council GJC ने दो साल की अवधि के लिए आशीष पेठे को अपना अध्यक्ष और सईम मेहरा को उपाध्यक्ष नियुक्त करने की घोषणा की है। पेठे जीजेसी के साथ काफ़ी लंबे समय से जुड़े हुए हैं और वर्तमान में वेस्ट के जोनल चेयरमैन भी हैं, जिस पर वह नए पद ग्रहण करने के बाद भी बने रहेंगे। तो जीजेसी के नए अध्यक्ष आशीष पेठे को बनाया गया है। अगर बात करें हम इसके मुख्यालय की जीजेसी के, तो इसका मुख्यालय कहाँ है? मुंबई, महाराष्ट्र में है और इसकी स्थापना 2005 में की गई है। क्लियर? तो आशीष पेठे को जीजेसी ने अपना नया अध्यक्ष नियुक्त किया। चलिए देखते हैं आज की अंतिम न्यूज़। महाराष्ट्र के पूर्व मंत्री विलास पाटिल अंदलकर का निधन। तो हाल ही में महाराष्ट्र के पूर्व कैबिनेट मंत्री और सात बार कांग्रेस से विधायक रहे विलास पाटिल अंदलकर का निधन हो गया है। अनुभवी कांग्रेसी अंदलकर को काका के नाम से भी जाना जाता था। वह कराड़ दक्षिण विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र से सात बार लगातार 35 साल तक, यानी कि 1980 से 2014 के दौरान वो रिकॉर्ड दौरान रिकॉर्ड विधायक रहे हैं। मतलब कि सबसे ज़्यादा लंबे समय तक विधायक रहने का भी रिकॉर्ड विलास पाटिल अंदरकर के नाम है। अंदलकर पिछली कांग्रेस नेतृत्व वाली राज्य सरकारों में कानून और न्याय विभागों में भी कार्य किया था। तो अनुभवी कांग्रेसी अंदलकर यानी विकास पाटिल अंदलकर, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। क्लियर? इन्हें काका नाम से भी जाना जाता था। तो ये थी हमारी आज की करंट अपडेट। कल की अपडेट के साथ में फिर आते हैं चैनल में। तब तक आप चैनल साथ बने रहिए, videos को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, bell icon प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली videos की अपडेट आपको मिलती रहे। Okay, thank you.